हाय फ्रेंड्स, आज एक टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं एंड वो टॉपिक है जो हम अपनी टेक्निक्स को करने में लगे हुए हैं, राइट। और टेक्निक्स करते समय चाहे वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन का टेक्निक हो या फिर हमारे डेली लाइफ के जो काम होते हैं, जॉब है या कुछ भी कोई काम जो हम कर रहे हैं, उस काम में वो परफेक्शन हमें नहीं मिलती, ठीक है। वो परफेक्शन कहाँ पे लैकिंग होती है, क्यों नहीं हमें वो परफेक्शन मिलती है, क्यों हमारे लॉ ऑफ अट्रैक्शन के टेक्निक्स जो हम अप्लाई कर रहे हैं, मे बी हम अच्छे से लिख रहे हैं लेकिन स्टिल उसमें हमें वो चीज़, वो रिजल्ट इतनी जल्दी क्यों नहीं मिल रहा। इसके दो रीज़न हैं, एक तो हमारी थॉट, दूसरा हमारी बॉडी। ओके, सी हमारी बॉडी ही वो मेन चीज़ है, मेन थिंग है जो सारा काम बाहर का कर रही है। चाहे वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक्स लगाना है, कोई जॉब करनी है, कोई काम करना है, सब कुछ, सारा काम हमारी बॉडी कर रही है और हम इसी बॉडी को इग्नोर करते हैं, बहुत इजीली इग्नोर करते हैं। कैसे करते हैं कि हम लोग ये सोचते हैं कि अगर थोड़ा बहुत पेन है, मान लीजिए हल्का फुल्का हेडेक है या फिर कोई और बॉडी में कहीं पेन है, कोई प्रॉब्लम है, हम सिंपल सी मेडिसिन लेकर के स्टार्ट हो जाते हैं अगेन। मतलब सी मेडिसिन्स are not कि एकदम से आपको उस चीज़ से रिकवर कर दिया। ये हम सबको पता है कि मेडिसिन इंस्टेंट उस पेन को दबा देते हैं। It's not कि बॉडी को वो फील नहीं हो रहा, बट उसको दबा दिया, उस उन वेन्स को उसने स्टॉप कर दिया। नाउ क्या हो रहा है, बॉडी अभी हील हुई नहीं है लेकिन हमने बॉडी को स्टार्ट कर दिया, अगेन से काम में लगा दिया उसको बिना हील किए। बॉडी की वाइब्रेशन is low and वो हमें फील भी होती है। हम कभी-कभी बहुत वीक फील करते हैं, कभी-कभी बहुत एकदम से हमें लगता है बहुत लो फील हो रहा है, we are not feeling good. तो ये सब चीज़ें हमें हमारी बॉडी को हम बिना हील किए जो खींचते रहते हैं, खींचते रहते हैं, इसीलिए जो काम हो रहा है उसमें वो परफेक्शन नहीं आती, ठीक है, वो परफेक्शन वहाँ से चली जाती। इसलिए प्लीज़ सबसे पहले just take care of your body. आप, हम कैसे अपनी बॉडी का ध्यान रखेंगे? राइट डाइट, ठीक है, टाइम पे खाना, जो नॉर्मल चीज़ें हैं, ठीक है, आप एक्सरसाइज कीजिए, वॉक कीजिए, अपनी बॉडी का ध्यान रखिए, नरिश कीजिए अपनी बॉडी को। अपनी बॉडी का ध्यान प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा रखिए, क्योंकि आपके मन को जो चाहिए, जो खुशी आपके मन को चाहिए, वो सब आपकी ये बॉडी ही आपको देने वाली है। This is the one source एक जो जिससे आपने काम निकालना है, जो आपको हर फील्ड में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है। लाइक I would say कि जो जिस तरह से हम मोबाइल यूज़ करते हैं, मोबाइल से हमें सत्तर काम है, ओके, ईमेल्स, फोटोज़, ये वो सब कुछ उसमें है, लेकिन अगर मोबाइल चार्ज ना हो तो आप कुछ कर सकते हो? नहीं कर सकते, राइट right? मोबाइल को चार्ज करना पड़ेगा। In that same manner you have to charge your body also. Body का प्लीज़ ध्यान रखिए, अपने अपने फिजिकल फिटनेस पे ध्यान दीजिए आप लोग।
किसी मैनिफेस्टेशन में लगे हुए हैं या फिर कोई विश जो पूरी नहीं हो रही उसके लिए रो रो करके अपनी बॉडी को प्लीज़ हार्म मत कीजिए। आप लोग इतना रो के या फिर फिजिकली अनफिट रह के अपनी ही बॉडी को हार्म कर रहे हैं और फिर आप टेक्निक्स लगाने में लगे हो, कैसे सोच सकते हो आपकी टेक्निक बहुत जल्दी हो जाएगी। अपनी वाइब्रेशंस को हाई कीजिए। सिर्फ ऐसा नहीं है कि मेडिटेशन कर लिया और सब कर लिया फिर बैठ के आप रो रहे हो कोने में। Don't do like that. Eat healthy, stay healthy, and then you will find that yes, your vibrations are on a very high level. You yourself will find a power in your, uh, मतलब एक अलग से पावर आपको नजर आएगी अपने अंदर, ठीक है, एक अलग से स्ट्रेंथ नजर आएगा, एक अलग से आप एनर्जी फील करेंगे एंड वही एनर्जी आपको चाहिए हर काम के परफेक्शन में, ठीक है। आप जैसा खुद फील करेंगे वैसा ही आप काम की क्वालिटी में देंगे, क्वालिटी भी वैसी होगी जैसी आपकी क्वालिटी है बॉडी की। ओके, आप खुद सोचिए, अगर हमें अच्छा ही नहीं लग रहा तो किसी काम को आप अच्छे से कर लोगे? नहीं कर पाओगे। इसलिए प्लीज़ आप लोग अपने अपने फिजिकल फिटनेस पे पूरा पूरा ध्यान दीजिए। That is very important in law of attraction, because वही चीज़ आपके बॉडी के वाइब्रेशंस को हाई करेगा। Okay, and the other thing is आप लोगों को अपने थॉट्स को बहुत अच्छे से मैनेज करना है, राइट right? थॉट्स को मैनेज करने के लिए आप लोग क्या करोगे? हम लोग क्या करते हैं, पीछे जो एक साल पुरानी बात हुई है उसको आज हम याद करके दुखी हो रहे हैं। ओके, मेरे पास बहुत सारे लोगों के लोगों से मैंने जो बातें की हैं उनके प्रॉब्लम्स में, उन लोगों को यही है कि जो बात पहले हो चुकी है वो बात आज भी हमें परेशान कर रही है कि हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन तो कर रहे हैं मैम, या फिर ये चीज़ तो हम लगा रहे हैं, लेकिन वो पुरानी बातें याद आती हैं। प्लीज़ उन पुरानी बातों को याद करके अपने थॉट्स को आप लोग आ, उसकी एनर्जी को, उसकी पॉजिटिविटी को ख़त्म मत करिए। जब कुछ ऐसा लगता है, अचानक से कोई बात याद आ जाती है, उसको एक थॉट से ख़त्म करिए और वो थॉट सिर्फ ये होनी चाहिए कि सब ठीक है, जो हो गया सब अच्छा है, जो भी चीज़ें हो गई हैं, ओके, आपको अपने थॉट से ख़त्म करना है। आपको बस इतना बोलना है, चलो ठीक है, जो हो गया हो गया, ठीक है, ख़त्म बात। कुछ भी अपनी लैंग्वेज में बोल करके ख़त्म करो। बहुत बड़ा I am not going to say कि इतना कोई बहुत स्टैंडर्ड वर्ड यूज़ करना है इसके लिए, नहीं, हमारी दिल की भाषा बहुत सिंपल है। सबसे बड़ी बात, इतनी सिंपल भाषा है हमारे दिल की और वही सिंपल भाषा हमें समझ भी आती है। मैं कोई कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स आप लोगों को इसलिए नहीं देती हूँ, बहुत सीधे सीधे दिल से दिल का कनेक्शन होना चाहिए और दिल से दिल की बातें होनी चाहिए। कोई ज्ञान वाली, कोई मैं नहीं मैं कोई वैसा कोई शब्द यूज़ कर रही हूँ, कोई श्लोक मैं आप लोगों को नहीं डाल रही हूँ, बस सिंपल सी बात है। कुछ पुरानी बात याद आ रही है, सिर्फ इतना बोलिए कोई बात नहीं, चलो छोड़ो इसको, बस चलो छोड़ो। चलो मतलब आगे बढ़ो, छोड़ो मतलब डंप करो, हटाओ उस पुरानी बातों को, उस पुरानी थॉट्स को हॉन्ट मत करने दीजिए अपने आप को। आपकी वाइब्रेशंस भी कम होगी, अगेन वही नेगेटिविटी में जाएंगे। सिर्फ एक मंत्र अपना लीजिए हर उस चीज़ के लिए जो हमें एक्सेप्ट नहीं हो रही है या हमें जो हर्ट कर रही है, उसको सिर्फ इतना बोलिए चलो छोड़ो, बस सिर्फ चलो छोड़ो बोलो, मूव ऑन करो लाइफ में। बहुत ईजी गोइंग रहिए, अपने थॉट्स को मैनेज करिए, पुराने बातों को याद करके अपने आप को अगेन कष्ट मत दीजिए, अपने आप को प्रॉब्लम में मत डालिए, अपने आप को दुखी मत करिए, क्योंकि ये दुख भी अल्टीमेटली आप अपने बॉडी को ही दे रहे हो। ओके, एंड अपनी फिजिकल स्ट्रेंथ पे ध्यान दीजिए, अपनी फिजिकल फिटनेस पे, इस बॉडी पे ध्यान दीजिए। This body is very important for us, we are alive, ये बॉडी है तब, और इसी बॉडी को हम इग्नोर करके लगे हुए हैं, काम को करने में लगे हुए हैं, रो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं। आपको लगता है रो करके दुखी होकर के आप अपनी बॉडी को हील कर रहे हो? नहीं। Okay, please be always happy. Situations आते हैं, हर तरह के सिचुएशंस आएंगे, लेकिन उससे पार तो निकलना है ना, और वो निकलना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो प्लीज़ आप लोग अपनी फिजिकल फिटनेस पे ध्यान देने वाले हो और अपनी थॉट्स पे भी। कोई पुरानी बात को याद करके दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। एक ही चीज़ हर बात के लिए, कितनी भी नेगेटिव सिचुएशन क्यों ना आई हो, उसको सिर्फ एक बात से ख़त्म करें, चलो छोड़ो, चलो छोड़ो, आगे बढ़ो, पकड़ो मत उसको, उसको पकड़ के मत रखो, छोड़ते जाओ। जितनी नेगेटिव चीज़ें हैं उनको छोड़ो, आगे मूव ऑन करो। हर सवेरा है, हर दिन एक नया सवेरा है, उस सवेरे के लिए thanks बोलो, यूनिवर्स को थैंक यू बोलो। Okay, keep saying thank you for every new thing. जो पीछे बीत रहा है उसके तरफ मुड़ के भी मत देखो, आगे बढ़ो, ठीक है। आप खुद सोचो, भगवान ने आंखें, आंखें आगे दिए हमें आगे देखने के लिए, पीछे नहीं दी। पीछे दी होती तो हम पीछे का देखते रहते ना, सोचते रहते, इसलिए मत सोचो, आगे आंखें दी है, आगे है, आगे की ज़िंदगी देखो, आगे की खुशियों को देखो। जितना आगे की खुशियों को दे-, देखोगे उतनी जल्दी अट्रैक्ट करोगे आप लोग। सो, इतना ही मुझे बोलना है आप लोगों के लिए। और ये टॉपिक भी मैंने इसीलिए मैं लेके आई हूँ क्योंकि जब भी आप लोग बात कर रहे हो, आप लोग यही बोलते हो हमें पीछे की बात याद आ रही है, पुरानी बातें याद आ रही हैं, पुरानी प्रॉब्लम्स आप लोग बोलते रहते हो, बोलते रहते हो। इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ, नहीं, बस आगे मूव ऑन करो। That's all for today, and, uh, God bless you all. Stay positive, stay safe, and just be happy. That's all. Thank you.